हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर टू को सॉल्व करेंगे और इसमें तीन पार्ट्स हैं। इसमें हमें सबसे पहले जो हमें दिया गया है उसकी इक्वेशन से उसके सिंबल में जाना है और उसको बैलेंस करना है। ये पेज नंबर सिक्स का सवाल है। पेज नंबर सिक्स पे हमारे तीन सवाल हैं और ये NCERT के साइंस की किताब से जो पहला चैप्टर है उससे हम ये सॉल्व कर रहे हैं। इस चैप्टर से रिगार्डिंग सारी वीडियोस को देखने के लिए हर एक टर्म्स को मैंने उसमें कंप्लीट किया है, तो आप देख सकते हो प्लेलिस्ट में जाकर। तो शुरू करते हैं। यहाँ बताया गया है hydrogen when react with chlorine, तो हमें मिलता क्या है, हाइड्रोजन क्लोराइड मिलता है। ठीक है, तो घबराने की, टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। जब भी आपको दिखे हाइड्रोजन तो आप समझ जाइए, एक मिनट मैं कलर चेंज कर दूँ। जब भी दिखाई दे हाइड्रोजन तो आप समझ जाइए कि वो H2 की बात की जा रही है। और Chlorine भी एक गैस होती है और Chlorine लिखा हो तो समझ जाइए कि Cl2 की बात की जा रही है, है ना। और इससे मिलता क्या है, हाइड्रोजन क्लोराइड मिल जाता है। और आपको पता होगा, जैसे कि मैंने बताया यहीं पे कि हाइड्रोजन क्लोराइड का फॉर्मूला होता है HCl। अब हमें क्या करना होता है, बैलेंस करना होता है। तो इसके तरीके क्या होते हैं कि आपको सबसे पहले अकॉर्डिंग टू NCERT जैसे उसने बताया है तरीका, ठीक है, मैंने इस स्टेप को भी डिस्कस किया है, आप इसको जाकर देख सकते हो कि why should we balance the chemical equation, है ना। तो मैंने पहले बॉक्स बना लिया। अब इस बॉक्स के अंदर कोई भी चेंज नहीं करने होते हैं हमें। फिर हमें ये देखना है कि सबसे ज़्यादा एलिमेंट किसके पास हैं। तो यहाँ सबसे ज़्यादा एलिमेंट तो हर किसी के पास, देखिए कंपाउंड इसमें दो एटम मौजूद हैं, यहाँ पे दो एटम मौजूद हैं, यहाँ पर भी दो एटम मौजूद हैं। तो हम करते क्या हैं, इसको लिख लेते हैं, जैसे कौन कौन से एलिमेंट हैं। और आपको पता होना चाहिए ये जो है रिएक्टेंट कहलाते हैं, और जो इधर इस एरो के बाद जो भी प्रोडक्ट होता है उसको प्रोडक्ट कहते हैं, जो भी कंपाउंड तैयार होता है, है ना। तो रिएक्टेंट साइड में प्रोडक्ट साइड में नंबर ऑफ एटम बैलेंस होने चाहिए, है ना, इक्वल होने चाहिए। तो कौन कौन से एलिमेंट है, हाइड्रोजन है और Chlorine है, है ना। तो रिएक्टेंट साइड में कितने हैं वो हम देखेंगे और प्रोडक्ट साइड में कितने हैं वो भी हम देखेंगे। तो हाइड्रोजन एटम रिएक्टेंट साइड में दो हैं तो मैंने दो लिख लिया, और प्रोडक्ट साइड में आप देखोगे सिर्फ एक ही एटम है तो मैंने यहाँ एक लिखना है, है ना। Chlorine जो है रिएक्टेंट साइड में आप देखोगे दो हैं और प्रोडक्ट साइड के अंदर कितने Chlorine एटम है, सिर्फ एक है, है ना। तो अब मुझे क्या करना है, यहाँ पे तो दोनों ही रिएक्टेंट साइड में दो दो हैं, हाइड्रोजन और Chlorine, और प्रोडक्ट साइड में सिर्फ एक एक है। तो करना कुछ नहीं है, हम बैलेंस करने के लिए टू थ्री फोर इस तरह के फिगर से मल्टीप्लिकेशन करते हैं उसको बैलेंस करने के लिए। तो मैं वन को अगर टू से मल्टीप्लाई कर दूं तो प्रोडक्ट साइड में भी टू हो जाएगा हाइड्रोजन, और इधर भी टू हो जाएगा, ठीक है। तो अब अगर मैं यहाँ पे लिखूँ अपने इस रिएक्शंस को, है ना, तो अब ये जो टू है ये आखिर लिखा कहाँ जाएगा, तो प्रोडक्ट साइड में लिखा जाएगा। और कैसे लिखते हैं हम, इसके कॉफिशिएंट के तौर पर लिखते हैं, ठीक है। तो आपने देखा अब यहाँ पर जो Hydrogen है प्रोडक्ट साइड में टू से मल्टीप्लिकेशन के बाद वो दो हो चुके हैं, और इस दो के आने की वजह से, क्योंकि ये दो इसके साथ भी मल्टीप्लिकेशन में है और इसके साथ भी मल्टीप्लिकेशन में है, इस वजह से Chlorine एटम भी कितने हो चुके हैं, दो हो चुके हैं, ठीक है। तो आप चेक भी कर सकते हो कि दोनों साइड में रिएक्टेंट और प्रोडक्ट साइड में हमारे दो दो Hydrogen एटम है और दो दो Chlorine एटम है। तो हेंस इक्वेशन जो है वो बैलेंस हो चुकी है, equation has balanced. I hope आपके समझ में आया होगा। तो बात करते हैं अगले पार्ट की, ठीक है। तो हमारा अगला पार्ट है बेरियम क्लोराइड जब रिएक्ट करता है एल्यूमिनियम सल्फेट के साथ तो क्या मिलता है, बेरियम सल्फेट मिलता है और एल्यूमिनियम क्लोराइड मिलता है। तो आपको अगर इनके सिंबल याद हैं, ठीक है, जैसे मैं कहूँ बेरियम क्लोराइड का मुझे फॉर्मूला बनाना है तो बेरियम का सिंबल होता है बी ए और क्लोराइड का सिंबल होता है सी एल, है ना। और आपको पता होना चाहिए कि बेरियम जो है ग्रुप नंबर टू से बिलोंग करता है, ठीक है, तो इस वजह से इसके पास वैलेंसी टू हो जाएगी। Chlorine जो है ग्रुप नंबर सेवनटीन से बिलोंग करता है तो इस वजह से इसकी वैलेंसी हो जाएगी वन। और इसका फॉर्मूला बनाने के लिए हम क्या करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करवा देते हैं। तो B into one, B A into one, तो हमें वन से कोई मल्टीप्लाई कर देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, मगर Chlorine के क्रॉस में हमारा टू आ रहा है तो यहाँ पे Chlorine लिखूंगा और इसके सफिक्स में मैं लगा दूंगा टू, तो मेरे पास बेरियम क्लोराइड का फॉर्मूला आ चुका है, ठीक है। इसके बाद मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ जो फॉर्मूला आ चुका है और कैसे आया आपको समझ में आ गया होगा कि बेरियम क्लोराइड यहाँ पे मैं लिख लूँगा प्लस। अब मुझे एल्यूमिनियम सल्फेट का फॉर्मूला नहीं पता, पर अगर मुझे एल्यूमिनियम का सिंबल पता है और सल्फेट का भी सिंबल पता है, सल्फेट का सिंबल होता है फोर, तो एल्यूमिनियम जो है एक मेटल है और ये ग्रुप नंबर थर्टीन से बिलोंग करता है, इस पर चार्ज होता है प्लस थ्री का, क्योंकि हम वैलेंसी और चार्ज के एतबार से भी फॉर्मूला बना सकते हैं। सल्फेट के ऊपर जो चार्ज होता है वो होता है माइनस टू का, तो प्लस और माइनस का कोई फ़र्क नहीं होता, बस इनके जो मैग्नीट्यूड है वो हम ले लेते हैं। तो आप देखोगे एल्यूमिनियम के क्रॉस में टू है तो वो टू यहाँ पे सफिक्स में लगाया जाएगा, ना कि यहाँ लगाया जाएगा, ठीक है। और ये जो एस ओ फोर है इसके क्रॉस में आप देखोगे ये थ्री है। अब ये थ्री कैसे लगाया जाएगा, ये लगाया जाएगा क्योंकि इसमें चार ऑलरेडी एसओ यानी मोर देन टू एटम मौजूद हैं, तो ये जो थ्री आएगा वो ब्रैकेट के बाद यहाँ पर सफिक्स में लगाया जाएगा, ठीक है। तो आपने देखा कि अगर मुझे चार्ज भी मालूम है या वैलेंसी मालूम है तो दोनों तरीके से मैं फॉर्मूला बना सकता हूँ। तो यहाँ मैं लिख लेता हूँ एल्यूमिनियम।
सल्फेट, ठीक है। उसके बाद अब मुझे फॉर्मूला पता करना है बेरियम सल्फेट का, ठीक है। तो बेरियम सल्फेट का फॉर्मूला क्या होता है, बेरियम का अभी हमने देखा सिंबल होता है बी ए, और सल्फेट का अगेन हमने सिंबल देखा एस ओ फोर, है ना। इसके पास चार्ज होता है प्लस टू का और एस ओ फोर के पास चार्ज होता है माइनस टू का। तो हमें चार्ज से कुछ लेना देना नहीं होता है। अब देखिए यहाँ पर चार्ज जो है मैग्नीट्यूड के टर्म में बात करें तो यहाँ भी दो है, यहाँ भी दो है, तो जब चार्ज सेम हो जाते हैं या वैलेंसी सेम होती है तो हमारे पास जो फॉर्मूला बनता है वो एज इट इज़ ऐसे बनता है, ना कि आप ऐसे लिखोगे, ठीक है। तो ये हमने NCERT की किताब जो साइंस में क्लास नाइन की साइंस से हमने ये देखा था, ठीक है। जब हमारे वैलेंसी और चार्जेस बैलेंस होते हैं, बराबर होते हैं, तो हम एज इट इज़ ये फॉर्मूला बना लेते हैं। तो हमने बेरियम सल्फेट का भी फॉर्मूला बना लिया और इसको मैं लिख लेता हूँ यहाँ पर B A S O four. अब मुझे किसका फॉर्मूला चाहिए, एल्यूमिनियम क्लोराइड का फॉर्मूला चाहिए। अगेन एल्यूमिनियम का सिंबल होता है ए एल, क्लोराइड का सिंबल होता है सी एल, एल्यूमिनियम के पास चार्ज होता है थ्री, क्लोराइड के पास चार्ज होता है माइनस वन। तो क्रॉस करेंगे, ठीक है, तो एल्यूमिनियम के पास, एल्यूमिनियम के क्रॉस में वन है तो ए एल ही रहेगा, ठीक है। Chlorine के क्रॉस में थ्री है तो थ्री सफिक्स में आ जाएगा, ठीक है। तो हमने इसका सिंबल भी, इसका फॉर्मूला भी तैयार कर लिया, प्लस एल्यूमिनियम क्लोराइड मतलब A L C L three, है ना, और इसको हम रब कर देते हैं। अब हमें क्या करना होता है, यहाँ पर बॉक्स बना लेते हैं, क्योंकि इस बॉक्स के अंदर जो भी चीज़ें होंगी उसको हम बिल्कुल भी नहीं छेड़ेंगे, टेंशन नहीं देंगे, है ना। तो यहाँ मैंने बॉक्स बना लिया और अब क्या करते हैं, कौन-कौन से एलिमेंट हैं, है ना। तो यहाँ पर बेरियम मौजूद है, Chlorine मौजूद है और एल्यूमिनियम मौजूद है, सल्फर मौजूद है। एसओ का मतलब होता है एस सल्फर और ओ जो है ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन मौजूद है। इसके अलावा आप देखोगे यही पांच एलिमेंट हैं जो मौजूद हैं। अब हमें देखना है कि रिएक्टेंट साइड में कितने नंबर ऑफ एलिमेंट मौजूद हैं और प्रोडक्ट साइड में भी मुझे चेक करना होगा कि कितने नंबर ऑफ एलिमेंट मौजूद हैं, ठीक है। तो रिएक्टेंट में बेरियम देखोगे आप सिर्फ एक है, तो यहाँ पे वन लिख लेता हूँ, और प्रोडक्ट साइड भी बेरियम एक ही मौजूद है, तो यहाँ पर बेरियम तो हमारा दोनों साइड में बैलेंस हो रहा है। Chlorine को देखते हैं, Chlorine इस साइड में हमारा दो है, ठीक है, सी एल टू मतलब दो, और C L three three, C L three यानी प्रोडक्ट साइड में हमारा पास प्रोडक्ट साइड में Chlorine तीन है। एल्यूमिनियम हम यहाँ देखेंगे रिएक्टेंट साइड में दो है, ए एल टू मतलब दो, और इधर अगर मैं देखूं प्रोडक्ट साइड में सिर्फ एक ही है, तो यहाँ पे एक लिखना पड़ेगा मुझे। सल्फर अगर मैं देखूं, देखिए सल्फर ब्रैकेट के अंदर है और बाहर ये थ्री लगाया गया है, तो ये जो थ्री है वो इस एलिमेंट के साथ और इस एलिमेंट के साथ भी माना जाएगा। जैसे SO4 whole thrice लिखा हुआ है तो इसका मतलब क्या है, सल्फर तीन हो गए, मगर O4 का मतलब क्या है, ऑक्सीजन जो है ऑलरेडी पहले से यहाँ पर ऑलरेडी कितने हैं, चार, तो चार और बाहर जो तीन है मल्टीप्लिकेशन में, तो टोटल ऑक्सीजन कितने हो गए, बारह। तो I hope आपको समझ में आ रहा होगा। तो सल्फर कितने हैं यहाँ पर फिलहाल, सल्फर हमारे तीन है, है ना। इसके हिसाब से हमने बता दिया कि क्योंकि सल्फर के बाहर थ्री जो है वो लगा हुआ है सफिक्स में, और प्रोडक्ट साइड में देखूं तो सल्फर सिर्फ एक है, है ना, सिर्फ हमारे पास एक ही सल्फर मौजूद है, तो यहाँ पे मैं एक लिख लेता हूँ। और ऑक्सीजन में देखूँ अगर, तो ऑक्सीजन मैंने देखा यहाँ से ऑक्सीजन मेरे कितने आ रहे थे, नंबर ऑफ ऑक्सीजन एटम ट्वेल्व आ रहे थे रिएक्टेंट साइड में। और इधर मैं देखूं तो यहाँ पे तो कोई बाहर से ब्रैकेट नहीं लगा हुआ, तो यहाँ पे सिर्फ चार ही मेरे पास कितने हैं ऑक्सीजन एटम है, सिर्फ चार ऑक्सीजन एटम है। तो अब बात आती है बैलेंस करने की, तो बैलेंस कैसे करेंगे, बैलेंस हम करेंगे सबसे ज़्यादा जिसमें नंबर ऑफ एलिमेंट मौजूद हैं उसके प्रोडक्ट को हम उठाएंगे। तो आप देखोगे कि सबसे ज़्यादा जो नंबर ऑफ एलिमेंट मौजूद हैं वो इस प्रोडक्ट के अंदर है, यानी Al2SO4 whole thrice, इसमें सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ एलिमेंट मौजूद है। और इस कंपाउंड के अंदर भी सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ एलिमेंट कौन सा है, ऑक्सीजन एटम सबसे ज़्यादा है। देखिए कितना है, बारह है, बारह, ठीक है। तो सबसे पहले हम शुरुआत किससे करेंगे, ऑक्सीजन को बैलेंस करने की कोशिश हम करेंगे। तो यहाँ हमारे पास रिएक्टेंट साइड में ऑक्सीजन बारह है, प्रोडक्ट साइड में सिर्फ चार है, तो इसको बारह बनाने के लिए हमें मल्टीप्लिकेशन करना पड़ेगा। तो किससे मल्टीप्लाई कर लें, अगर मैं थ्री से मल्टीप्लाई कर दूं तो हमारा जो ऑक्सीजन एटम होगा वो प्रोडक्ट साइड रिएक्टेंट साइड दोनों बराबर हो जाएगा। और ये जो हमारी इक्वेशन है इसको मैं कुछ इस तरीके से लिख पाऊंगा, Al2SO4 whole thrice gives BaSO4 plus AlCl3। तो ये जो थ्री मैंने मल्टीप्लिकेशन में लगाया है वो प्रोडक्ट साइड में लगाया है, इसका मतलब ये हमारा सफिक्स में यहाँ लिखा जाएगा, ठीक है। अब इस थ्री के आ जाने से आप देखोगे कि जब मैं अरेंजमेंट करूंगा, देखिए अब तो यहाँ पे बारह हो चुके हैं प्रोडक्ट साइड में ऑक्सीजन एटम, पर इस थ्री के आ जाने से सल्फर कितने हो चुके हैं यहाँ पर, सल्फर हो चुके हैं तीन। तो यहाँ प्रोडक्ट साइड में मेरा सल्फर अब एक के बजाय तीन हो चुका है। और बेरियम भी देखिए कितने हो चुके हैं, बेरियम भी कहाँ गया बेरियम, हमारे पास बेरियम भी तीन हो चुके हैं, ठीक है, इस थ्री के आ जाने की वजह से। अब मुझे किसको बैलेंस करना चाहिए, हम्म, तो अब मेरी शुरुआत होगी।
जो बैलेंस नहीं है, यानी अब मैं एल्यूमिनियम को बैलेंस करूंगा, ठीक है। तो एल्यूमिनियम को बैलेंस करने के लिए क्या करना पड़ेगा मुझे, एल्यूमिनियम मेरा रिएक्टेंट साइड में दो है, प्रोडक्ट साइड में सिर्फ एक है, तो एल्यूमिनियम कैसे बैलेंस होगा वो हम देखेंगे। फिलहाल ये साफ कर देता हूँ मैं, ठीक है। तो अब एल्यूमिनियम को बैलेंस करने के लिए अगर मैं यहाँ पे दो रख दूँ, ठीक है, तो मेरा एल्यूमिनियम बैलेंस हो जाएगा, है ना। तो मैं एल्यूमिनियम को बैलेंस कर लेता हूँ। तो यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई करा, अब ये टू कहाँ पे आना चाहिए, देखिए प्रोडक्ट साइड में ये टू आना चाहिए, वो भी सफिक्स में, सॉरी कॉफिशिएंट के तौर पर। तो यहाँ पर मेरा टू यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो मेरा एल्यूमिनियम तो प्रोडक्ट साइड में दो हो चुका है। अब इस एल्यूमिनियम के आ जाने, इस टू के आ जाने की वजह से वो Chlorine के साथ भी तो मल्टीप्लीकेशन में है, और Chlorine ऑलरेडी कितना है, तीन है, है ना। तो Chlorine ऑलरेडी तीन था, दो के मल्टीप्लीकेशन से ये कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, क्योंकि टू थ्री सिक्स होता है। अब यहाँ Chlorine सिर्फ दो बचे, ठीक है। अब मुझे सिक्स बनाने के लिए रिएक्टेंट साइड में थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो अगर मैं यहाँ थ्री से मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरा ये तो हो जाएगा सिक्स, और उसके साथ ही साथ आप देखोगे ये बेरियम के साथ भी हो रहा है, तो बेरियम मेरे कितने हो चुके हैं, थ्री हो चुके हैं, ठीक है। अब हमें क्या करना है, दोनों साइड में देख लेना है कि नंबर ऑफ एटम्स बराबर है कि नहीं। तो बेरियम जो है रिएक्टेंट और प्रोडक्ट साइड में बराबर हो चुके हैं, Chlorine भी दोनों साइड में बराबर हो चुके हैं, एल्यूमिनियम एटम भी बराबर हो चुके हैं, और सल्फर भी बराबर हो चुका है, ऑक्सीजन भी बराबर हो चुका है। तो हमने शुरुआत कैसे करी थी, हमने शुरुआत करी की थी कि सबसे ज़्यादा उस कंपाउंड को सिलेक्ट किया जिसमें सबसे ज़्यादा एलिमेंट मौजूद है, और उसमें भी उस एलिमेंट को सिलेक्ट किया जो सबसे ज़्यादा नंबर में मौजूद था, यानी ऑक्सीजन। और इस तरह से हम आगे बढ़ते हुए चले गए। अब हम ये हमारा बैलेंस हो चुका है पूरा इक्वेशन हमारी, ठीक है। अब हम इसके थर्ड पार्ट को सॉल्व करेंगे। तो थर्ड पार्ट देख लेते हैं। थर्ड पार्ट में आप देखोगे कि यहाँ बताया गया है कि सोडियम जो है जब वाटर के साथ रिएक्ट करता है तो सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन तैयार करता है। तो सोडियम का सिंबल होता है Na, और वाटर आपको पता होना चाहिए H2O को वाटर कहते हैं। सोडियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला यहाँ बना लेता है। तो कैसे बनेगा, सोडियम का सिंबल होता है Na, हाइड्रोक्साइड का सिंबल होता है OH। तो सोडियम जो कि ग्रुप नंबर वन से आता है और इस पर चार्ज भी प्लस वन का होता है, और ये जो पॉलीएटॉमिक आयन है हाइड्रोक्साइड, इस पर भी चार्ज माइनस वन का होता है। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे नंबर ऑफ चार्ज सेम है, ठीक है, मैग्नीट्यूड के हिसाब से। तो हमारा जो फॉर्मूला बनेगा वो कैसे बन जाएगा, जब नंबर ऑफ चार्ज सेम होते हैं तो एज इट इज़ इसको लिख लिया जाता है, है ना। और हाइड्रोजन जहाँ पे भी लिखा हो मैंने बताया कि H2 वहाँ पे लिखना पड़ेगा। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, फटाफट बताते हैं कि एलिमेंट कौन कौन से मौजूद हैं। सोडियम मौजूद है, हाइड्रोजन मौजूद है और ऑक्सीजन मौजूद है। ये तीन एलिमेंट के अलावा और कोई तो दिख नहीं रहा, ठीक है। अब हम देखेंगे नंबर ऑफ एटम रिएक्टेंट में कितने हैं और प्रोडक्ट में कितने हैं, ठीक है। तो नंबर ऑफ एटम आप देखोगे हाइड्रोजन एटम रिएक्टेंट में कितने हैं, एक, और प्रोडक्ट में भी सिर्फ एक मौजूद है। Hydrogen एटम जो है दो मौजूद हैं और इधर भी दो मौजूद हैं, ठीक है। नहीं, हमारा प्रोडक्ट साइड में हाइड्रोजन दो तो यहाँ पर है और एक यहाँ पर है, तो टोटल कितने हो गए, तीन हो गए, है ना। और ऑक्सीजन आप देखोगे कि रिएक्टेंट साइड में सिर्फ एक है और प्रोडक्ट साइड में भी हमारा सिर्फ एक ही है। तो अनबैलेंस क्या है, हमें इसको बैलेंस करवाने के लिए क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लिकेशन इस्तेमाल करनी पड़ेगी, ठीक है। तो मुझे किसको सेलेक्ट करना है, सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ एटम जिस कंपाउंड में मौजूद हैं, तो इसमें लगभग तीन एटम मौजूद हैं, ठीक है, तीन एलिमेंट, और यहाँ पे भी तीन मौजूद हैं, ठीक है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, अगर मैं इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दूँ और इसको टू से मल्टीप्लाई कर दूँ, ठीक है, तो ये ये भी सिक्स हो जाएगा इधर साइड और इसमें भी ये सिक्स हो जाएगा। तो मुझे क्या करना है, ये जो मेरा फॉर्मूला था Na plus H two O gives N A O H plus H two, ठीक है। तो जैसे ही मैं ये जो हमारा प्रोडक्ट साइड में टू है ये कहाँ पे आएगा, क्योंकि हाइड्रोजन को बैलेंस करना है तो यहाँ पर आ जाएगा, है ना। और इधर की तरफ, इधर की इधर में रिएक्टेंट साइड में हाइड्रोजन को बैलेंस करने के लिए मुझे कहाँ पे रखना पड़ेगा, जिधर हाइड्रोजन है, तो यहाँ पे हाइड्रोजन है तो यहाँ पर मुझे थ्री रखना पड़ेगा। अब मेरे हाइड्रोजन तो यहाँ पे बैलेंस हो चुके हैं, इधर भी सिक्स हो चुका है और इधर भी सिक्स हो चुका है, पर इस हाइड्रोजन के आने की वजह से यहाँ जो ऑक्सीजन था वो अब कितना हो चुका है, रिएक्टेंट साइड में एक था पहले, अब वो तीन हो चुका है। और इधर की साइड अगर मैं देखूं तो कितने हो चुके हैं, यहाँ पे दो हो चुके हैं, ठीक है, दो हो चुके हैं। ये तो बहुत मसले वाली बात है। हाँ, एक गलती मैंने करी है, गलती ये करी है कि जब मैं इसको तीन से मल्टीप्लाई कर रहा था तो मुझे तीन यहाँ रखना था, ठीक है, ना कि यहाँ पे रखना था, सॉरी। मैं दोबारा से इस इक्वेशन को रखूँगा और दोबारा करता हूँ, ठीक है। तो अभी हमारे पास रिएक्टेंट साइड में दो हाइड्रोजन है और प्रोडक्ट साइड में तीन हाइड्रोजन है, ठीक है। तो मुझे क्या करना है, इसको दो से मल्टीप्लाई करना है, इसको तीन से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो अगर मैं तीन से मल्टीप्लाई कर लूँ तो कहानी थोड़ी बदल जाएगी। बल्कि हमें क्या करना है, ऑक्सीजन को पहले बैलेंस करना चाहिए, ठीक है। तो ऑक्सीजन को बैलेंस करने के लिए इसको दो से मल्टीप्लाई करना है और इसको तीन से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। अब देखते हैं हमारे पास जो रिएक्शन है, Na plus H two O gives NaOH plus H two, ठीक है। तो ये जो थ्री है वो कहाँ पर रखा जाएगा, ऑक्सीजन किधर है, यहाँ पर ऑक्सीजन यहाँ पर है, तो यहाँ पे थ्री रख दिया मैंने, ठीक है। और ये जो टू है हमारा वो कहाँ पर रखे हम, ये रख देते हैं हम, ऑक्सीजन इधर है तो यहाँ पर, तो हमारे ऑक्सीजन जो हैं, इट्स एक गड़बड़ तो हुई है भाई साहब, एक गड़बड़ तो हुई है, ऑक्सीजन मैंने गलत लिख दिया यहाँ पर, अरे ये क्यों हो रहा है। ऑक्सीजन हमारे पास कितना है, रिएक्टेंट साइड में एक है और प्रोडक्ट साइड में भी एक है, ठीक है। ऑक्सीजन तो हमारे ऑलरेडी बैलेंस है, तो हमें क्या करना चाहिए, अगर मैं N A H two O N A O H plus H two, ठीक है, तो अगर मैं यहाँ पे टू रख दूँ तो यहाँ पे हाइड्रोजन हो जाएंगे चार, और इसको चार बनाने के लिए ये भी चार हो जाएगा, और सोडियम यहाँ पे दो आ गए तो दो हो जाएगा, ठीक है। तो क्या किया मैंने, इसको बैलेंस करने के लिए सबसे पहले मैंने बैलेंस करने की कोशिश की इसको, ये जो हमारा हाइड्रोजन था इसको मैंने इवन में कन्वर्ट करने की कोशिश की, ठीक है। अगर मैं इसको फोर बनाना चाहूँ, ठीक है, तो दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इधर की तरफ, जो मैंने यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दिया। और अगर मुझे प्रोडक्ट साइड में इसको चार बनाना है, देखिए दो तो ऑलरेडी मौजूद है और एक यहाँ पर मौजूद है, तो इसी को मैं अगर दो से मल्टीप्लाई कर दूँ, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर एक मौजूद है और एक को दो से मल्टीप्लाई कर दें तो इसमें कितने हाइड्रोजन हो जाएंगे, दो इसमें हो जाएंगे और दो ऑलरेडी मौजूद हैं, तो टोटल कितने हो जाएंगे, चार हो जाएंगे। इस वजह से मैंने यहाँ पर दो से मल्टीप्लिकेशन कर दी, है ना। और फिर मैंने देखा कि इधर जो है नाइट्रोजन प्रोडक्ट साइड में दो हो चुके हैं, तो उसके लिए मैंने यहाँ पर दो से मल्टीप्लाई कर दिया और यहाँ पर भी हमारे नाइट्रोजन कितने हो गए, तो अब हाइड्रोजन दोनों साइड में कितने हो चुके हैं, चार हो चुके हैं, सोडियम भी चार हो चुके हैं, और ऑक्सीजन कितना है, देखिए ऑक्सीजन दो है रिएक्टेंट साइड में, और यहाँ पर भी ऑक्सीजन कितना हो चुका है, दो हो चुका है। तो हेंस हमारी जो बैलेंस इक्वेशन है वो हमारी बन चुकी है, और वो है।
Two Na plus two H two gives two N A O H plus H two. तो ये हमारी बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन है। आई होप आपके समझ में आया होगा, ठीक है। तो आया हो समझ में या कोई डाउट हो, कहीं पे दिक्कत हो तो please let me know in the comment. और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले सवाल को लेकर, ठीक है। बने रहिए मेरे साथ। Thanks for watching my videos.